हेलो फ्रेंड्स आके स्टार्ट करते हैं अबना टॉपिक इन फाइनेट सीरीज बट रहे थे हम तो आगे क्या हमारा टॉपिक है सम इंपोर्टेंट थियोरम्स जो हमें एक रेजल्ट के रूप में हमेशा ध्यान में होने चाहिए तो फैली थियोरम क्या आती है क्या बोल लिए खिर्यम्स कि कोई भी सीरीज है आपके पास कोई भी इन फाइनेट सीरीज यूएन है इसका क्नवर्जेंट डाइवर्जेंस और और अक्सीलेशन बियवियर क्या है अंचेंजड रहता है क्या रहता है, UNCUNGED किसे यदि हम उस सिरीज में कुछ FINITE number of delmrds क्या कर दें, add कर दें, क्या FINITE number of delmrds क्या हटा दें, या कुछ FINITE number of delmrds क्या कर दें, change कर दें. तो उस सिरीज का भी रहता है, UNCUNGED रहता है, जैसे example के तौर पे देखिए, यह सिरीज होती है सिरीज 1 by n n बराबर 1 to infinity हम जानती है यह सिरीज क्या है divergent क्या है divergent अब मैंने इस सिरीज से इक नई सिरीज बनाई सिरीज मैंने समेशन को क्या किया n बराबर 11 से स्टाट कर दिया और सिरीज 1 by n अब यह कैसे खुलेगी 1 upon 11 plus 1 upon 12 यह सिरीज चलती जाएगी और मैं जानता हूँ कि यह सिरीज किससे बनी है इससे ही बनी है इसकी शुरू कि मैंने 10 टर में हटा दी और यह सिरीज बन गई और इसका behavior मेरे को पता है divergent है तो यह सिरीज भी क्या होगी divergent होगी इस थियोरम से अब सेकेंड थियोरम क्या है इपदा सिरीज यून और सिरीज बन converges क्या हो convergent हो to u and v respectively and k is any number then first क्या है सिरीज यून प्लस मैनस बन converges to u प्लस मैनस v यानि दो convergent सिरीज का sum भी convergent होगा और दो convergent सिरीज का difference भी क्या होगा convergent और उनका sum क्या हैगा अगर u प्लस भी आजाएगा और difference कर रहे हैं तो u माइनस भी आजाएगा और किसी convergent सिरीज को किसी number से multiply कर दी है तो वो series भी convergent होगी और उसका sum क्या होगा के से multiplied हो जाएगा ये दोनों थियोरम आगे समझे अब आगे देखिए behavior of geometric series geometric series का क्या behavior होता है the geometric series इस form की होती है geometric series तो geometric series first है converges to a upon 1 minus r ये क्या है first terms और r यहां पे क्या होता है common ratio common ratio of geometric series अगर common ratio की value क्या है mode r less than 1 है तो series क्या होगी geometric series क्या होगी convergent होगी और ये उसकी limit आएगी और r की value 1 या 1 से बड़ी है तो divergent होगी r की value minus 1 है तो क्या होगी oscillating finitely होगी r की value less than minus 1 है तो क्या होगी oscillating infinitely example देखिए इस पे series 1 by 2 raise to power n ये क्या है geometric series है और यहां पे r की value common ratio कितना है इस series में 1 by 2 जो की क्या है 1 से less than है तो given series क्या होगी convergent होगी और इस formula से इसकी limit निकल जाएगी अब आगे एक थियोरम है generalized harmonic series और इसको क्या बोलते है p series test भी बोलते है ये important theorem है आगे जब मैं आपको comparison test कराऊंगा आप positive term series के लिए तो इस series को हम बारी-बारी से use करेंगी तो इसको आपको बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है क्या है इसकी statement एक positive term series series 1 by n raise to power p is convergent if p greater than 1 कब convergent होती है p greater than 1 और divergent कब होती है p less than equal to 1 और p अब cost positive होता है इसमें p क्या होता है positive p greater than 1 है तो क्या होगी convergent और p less than equal to 1 और greater than 0 है तो divergent अब कुछ example है इस पे देखिए series 1 by n यहाँ पे p की value कितनी है 1 है तो divergent होगी series 1 by n scale p की value कितनी है 2 तो convergent होगी series 1 by n rest to power 3 by 2 p की value कितनी है 3 by 2 तो क्या होगी convergent होगी क्योंकि 3 by 2 1 से बढ़ा है और series 1 by n rest to power 2 by 3 यहाँ पे p की value कितनी है 2 by 3 less than 1 है तो divergent होगी ठीक है आगया समझ में यह test यह बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है आपको क्योंकि comparison test में हमें एक series की load आउशकता होती है और उसको हम उसके लिए हम क्या करेंगे इस series को क्योंकि इसका behavior हमें पता है किस पर depend करता है p की value पर depend करता है अब आगे देखिए आगे एक चीज़ हो रहे कोशी general principle of convergence इसका भी क्या है बहुत important role है कोशी general principle of convergence of a series क्या होता है देखिए सबसे पहले एक note है a necessary and sufficient condition for the convergence of an infinite series is that the sequence of its partial sums is convergent यह मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि किसी भी series का behavior किस पर depend करता है उसकी sequence of partial sums पर depend करता है यही मैंने इस note के अंदर लिखा है क्योंकि हम convergence के लिए बढ़ रहे हैं यह कोशी general principle of convergence के लिए बढ़ रहे हैं तो मैंने यह convergence के लिए लिखा है कि necessary and sufficient condition क्या है किसी भी series के convergence होने के लिए कि उसकी sequence of partial sum convergence हो और कोशी general principle हमने sequence के लिए भी पढ़ा था और उसका हम यहापे क्या करेंगे use करेंगे क्या statement है कि a series un converges if and only if for each epsilon for each epsilon greater than 0 there exists a positive integer m such that un plus 1 plus un plus 2 dot dot un plus p is less than epsilon for all n greater than equal to m and p greater than equal to 1 प्यूफ दे किसका by कोशी general principle of convergence for sequences sequences के लिए कोशी general principle हम जानते है the sequence sn sequence sn कौन सी है partial sums की sequence है किसकी series un की converges if and only if to each epsilon there exists a positive integer m such that sn plus p minus sn less than epsilon for all n greater than equal to p and p greater than equal to 1 यह क्या है sequence का कोशी general principle है किसके लिए convergent होने के लिए किसी भी sequence की और यहाँ पे हम sequence कौन सी ले रहे है sn जो series un के partial sums की sequence है तो वो convergent कब होगी यदि परतिक epsilon greater than 0 के लिए एक ऐसा positive integer m exist करे कि for all n greater than equal to m p greater than equal to 1 के लिए यह hold करे अब sn प्लस p की value हमने put कर दी क्या है first n प्लस p terms का sum है u1 प्लस u2 प्लस u1 प्लस u1 प्लस 1 प्लस u1 प्लस 2 कहां तक जाएगा un प्लस p तक minus sn sn की value क्या है first n प्लस p का sum है series के तो अब यह आ गया value put कर दी less than epsilon for all n greater than equal to m and for p greater than equal to 1 यह तो चली रहा है अब क्या है u1 प्लस u2 प्लस un यहां तक यह क्या होगा cancel हो जाएगा क्योंकि अब माइनस का sign है तो बच्चे का क्या un plus 1 un plus 2 plus dot dot un plus p is less than epsilon mod for all n greater than equal to p and p greater than equal to 1 तो यही तो हमारा क्या था principle the constitutional principle for convergence of a series किस से प्रूफ किया इसको sequence के constitutional principle से और हम जानते है series का भी वेर sequence पे depend करता है कौन सी sequence पे sequence of partial sums पे और उसका यूज किया है और constitutional principle को हमने प्रूफ करती है ठीक है thank you friends अगे हम स्टार्ट करेंगे please like the video subscribe the channel thank you